डेली कनेडियन न्यूज बुलेटन इन हिंदी एन उर्दू, अउनली अट्रैक टीवी मैं हूँ कौक फारू की सबसे पहले शामल करेंगे नियूज हैडलाइन जस्टिन टूडो ने अपनी कावीना का ऐलाम कर दिया, इस्ट्रिया फ्री लैंड डेप्टी वजीर आसम होंगी एंट्रियो शेर का कहना है कि टूडो की नई कावीना एक बार फिर कैनेडियन्स के लिए मुश्किलाग का सबब बनेगी साइबर ट्राइम में इसाफा माहीरीन ने कैनेडियन्स को बचाओ का मश्वरा दे लिया इन्वामिन्ट कैनेडा के जान इफसे टॉरंटो में मौसम अबर आलूद रहने की पेजगोई की गई है अमरीकी सदर के खलाफ मौखजे की कारवाई अमरीकी सफी ने अहाम इनकिशाफात कर दिये नई देली में फिजाई आलूद की बरकरार उत्तर परदेश हरियाना के इलाकों में भी स्मूक चाई हुई है अक्वाम मुत्तर के सेकेटरी जनरल मकबूजा फलिस्तिनी इलाके में इस्राइली वस्तियों के बारे में वशिंटन के ऐलाउंट पर अफसोस का इसहार किया है हैडलाइन्स आपने जानी खबरों की तफसील शामल करेंगे स्प्रिक के बार हमतारशे की जिक्तिस आपक परिंटन के डेकर चीकडियों के Зवंड के बार В Warum आपकी तरह समस्याओं का हल जानते हैं। Swamikashi Guru Ji is a specialist in bringing back your loved ones. He is specialized to sort out generation curses and any problem within 48 hours. आपके depression, family, court problems और बेशुमार मसायल के हलका दावा करते हैं. Swamikashi Guru Ji से राप्ता कीजिये 647-765-6311. 647-765-6311. आड्रेस 565 मारकम रोड सकार्बरो. कैनेड़ा से खबर शामल करेंगे आपको बताएं. कैनेड़ा के विफाकी इंतखाबात में हुक्मरान जमात लिबरल्स अकलियत में तबदील हो गई थी. उसके बाद अब वजीर आजम जमात लिबरल्स को अकलियत में तबदील करने के लिए अपनी काबीना में मुतादित तबदीलियां कर रहे हैं. साथ नए चेहरे नई काबीना का हिसाब बने हैं. क्रिस्ट्रिया फ्री लैंड को डैप्टी प्राइम मिनेस्टर का अध़ा सौपा गया है. अलबटा में पैदा होने वाली क्रिस्ट्रिया, कौमी अतिहाद, मैशियत और बड़े चैलंजे सिनेमटने में हम के दार अदा करेंगी. टूडो की नई काबीना के 37 वुजरा में से साथ मौन्ट्रियाल और ग्यारा ग्रेटर टॉरेंटो एरिया में हैं. काबीना में शामिल साथ में से पांच इजाफे इनी शहरी अलाकों से किये गए हैं. तकरीब से खताब करते हुए टूडो का कहना था कि मैं आज बहुत पुर जोश हूँ कि जिस तरह केनेडियन्स ने हमें गुजिशता इंतखाबात में कहा था इस पर काम करने में कामयाब हूँ. मुल्क को एक खटा करने के लिए मतवस्त तबके की मौशी नमू मौसमियाती तब्दीलियों के खलाव जंग और कैनेडा और उनकी बरादरियों को महफूज रखने के अमूद पर तबच्छा देंगे। कंजवेटिव रानुमा एंडियो शेर ने केनेडियन वजीर आजम जॉस्टिन टूडो की नई विफा की काबीना पर तनकीद की है। जिसने केनेडियन की जिन्दगी को मुश्किल बनाया तवानाई के शूबो पर हमला किया और कौमी इत्तिहात का बहरान पैदा किया। कंजवेटिव रानुमा ने कहा कि टूडो ने इंतखाबात से कुछ नहीं सीका जिसमें उनकी अक्सरिती हुकूमा तकलियत में तबदील हो गई। वाज़ रहे के चूडो की काबीना जब तहलील हुई थी तो 35 मेंबरान पर मुश्किल थी जबके नई काबीना में मेंबरान की तादाद 37 हो गई है। दूसी जाने नई काबीना पर अलबट्टा के फिर्मियर जेसिन कहनी का रद्धियामल कहीं जादा मुस्बत था उन्होंने टूटर पर काबीना के नए वुज़रा को मुबारक बात पेश की और कहा कि उन्हें उमीद है कि मुलाजमतें पैदा करने और मरिश्यत को फरोग देने के लिए उनके साथ मिलकर काम करेंगे। उस से जादा का नुखसान उठा चुके हैं जबके चालिस पीसद इजाफी ऑनलाइन अप्रॉट का इनकिशाफ हुआ है। जबके किसी भी और्डर से पहले इस बात को यकीनी बनाएं कि वैबसाइट कानूनी है। माहिरीन की जानब से कहा गया है कि किसी भी लिंक पर क्लिक करने से पहले उसे अच्छी तरहां से चेक्ट कर लें। कुछ बात कर लेते हैं इन्वार्मेंट कैनेडा ने टॉरंटो में मौसम अबरालूद रहने की पेशगोई की है। दर्ज़ हरारत मनफी 2 से मनफी 6 तक पहुँच सकता है। मौकषज की कारवाई के हवाल इसे माहरीन का क्याना है कि इस से 2020 के सदारती इंतखाबात पर इंतहाई संगीन असरात मुरत्ब हो सकते हैं। यॉर्पी यूनियन में अमरीका के सफीर ने डॉर्णल्ट टरम्प के मौकषज की कारवाई की समात के दौरान बताया कि उन्हों ने युकरिन से सदर थे सियासी हरीव के खलाफ कारवाई के बदले वाइट हाउस में मुलाकात की मौाइदे की कोशश डॉनल्ट टरम्प के यहकामात के मताविकी थी तेलिविजन पर बरायरास नशर होने वाली समात के दौरान गॉर्ण सौंड लैंड ने गवाही देते हुए कहा कि उनका मानना है कि अमरीकी सदर 2020 के सदारती इंतखाबात में उनके बड़े हरीव जो बाइडन के खलाफ तहकीकात के लिए युकर के हकम पर अमल किया था उनका कहना था कि उन्हें कभी इस बात का वाज़े जवाब नहीं मिला कि वाइड हाउस ने युकरियन के उन्तालिस करोर दस लाग डॉलर की सिक्यूर्टी इमदाग क्यों मौतल की जो रूसी हमायत याफ्ता अलैगी पसंदों के खलाफ लड़ रहा है खयाल रहे कि डानल्ड टरम्प पर अल्जाम है कि उन्हों ने अपने डैमोकरेट हरीफ और नाइच सदर जो बाइडन को नुकसान पहुचाने के लिए युकरियन के सदर से मदद तलब करके अपने हल्ट की खलाफ फरजी की टरम्प ने अल्जामात को मस्तरत करते हुए कहा था कि उन्होंने कुछ गलत नहीं किया यहां यह बात काबली जिकर है कि इस मौख़जे की कारवाई को टालेविजिन पर बरायरास नशर किया जा रहा है जहां करोडों अमरीकी नाजरीन इस कारवाई को बरायरास देख सकते हैं जबकि माहिदीन का मानना है कि इसके 2020 के सदारती इंतखाबात पर इंतहाई संगीन असरात मरत्ब हो सकते हैं नई देली कई दिनों से बत्तरीन फजाई आलूद की किले पेट में है शेहर का एर कॉलिटी इंडेक्स 328 रिकॉर्ट किया गया है मजीद आहवाल इस रिपोर्ट में भार्टेदार नई देली में फजा आने के बाकियात में इजाफे और हवाव की रफ्तार कम होने से नई देली की फजाई अलूदगी में मजीद इजाफा हो सकता है कुछ बात करेंगे अकवाम मुत्यदा के सेकेटरी जरनल का कहना है कि हम फलस्तिनी आवाम की हिमाद के लिए पुराजम रहेंगे और उन करारदादों के बुनियाद पर पाइदार और मस्तकिल अमन हासल करने के लिए इसराईल पर जोर देते रहेंगे मजीद हवाल इस रिपोर्ट में अकवाम मुत्यदा के सेकेटरी जरनल ने मकबूजा फलस्तिनी इलाके में इसराईली बस्तियों के बारे में वशिंटन के ऐलान पर अफसोस का इसहार किया है प्रेस ब्रीफिंग के दौरान सेकेटरी जरनल के तरजमान ने एक सवाल कि क्या सेकेटरी जरनल को वशिंटन के ऐलान पर खचात हैं जो सलामती कौंसल की करारदादों और ये आलमी कवनीन के खलाफ नहीं है उन्हों ने कहा कि हम फलस्तिनी अवाम की हमारत के लिए पूर रजम रहेंगे और उन करारदादों की बन्याद पर पाइदार और मस्तकिल आमन हासिल करने के लिए इसराइल पर जोड़ देते रहेंगे सिक्यूर्टी कौंसल की करारदाद 2334 बयान करती है कि इसराइल की तरफ से बस्तियां तामीर करना आलमी कवनीन की वाज़े खला फरजी है और दो रियास्ति हल इनसाफ के हुसूल और जामे आमन काइन करने के लिए बड़ी रुकावट है उन्हों ने कहा कि ये सलामती कौंसल का मौकिफ पर करार है हमारा ये मौकिफ कल भी ता और हमारा ये मौकिफ बाच भी है इसे के साथ ही टैक टीवी के पाकस्तान स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही मसीब खबरों और अपदेश के लिए देखते रहें टैक टीवी